नमस्कार दोस्तों, भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से Exam GURU में स्वागत करता हूं। दोस्तों, उनहत्तर शिक्षक भर्ती के संदर्भ में हम आपके सामने बहुत अपडेट लेकर आए हैं। दोस्तों, यह जो वीडियो है आज आपकी उत्तर कुंजी मामले से संबंधित है कि आप सबको बता चलें कि जस्टिस सुनीता अग्रवाल की जी का बेंच का एक ऐसा आदेश आया है जो सरकार के बिल्कुल ही विरुद्ध है, जिसमें चयन सूची को दोषपूर्ण करार सिद्ध कर दिया गया है कि मतलब चयन सूची दोबारा से तैयार की जाएगी। दोस्तों, यह मामला क्या है वो आप सबको वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य ही लेकर अंदर चलते हैं न्यूज़ की तरफ। दोस्तों, आप सबको पता चले कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक ऐसा आदेश आया है जो सरकार के पूर्णतः ही विपरीत है और यह आदेश जस्टिस सुनीता अग्रवाल जी की बेंच के द्वारा सुनाया गया है। आप सबको यही पता चले कि यह जस्टिस सुनीता अग्रवाल जी वही हैं जिन्होंने उत्तर कुंजी मामले का ऑर्डर को रिजर्व कराया हुआ है और इसका शीघ्र ही आपका इसी माह में आदेश देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि आप सब जानते हैं उत्तर कुंजी मामले को लेकर इलाहाबाद और लखनऊ बेंच में बराबर सुनवाई चल रही थी, जिसमें जो इलाहाबाद हाई कोर्ट बेंच में है उसमें लंबी डेट लग sorry Allahabad high court bench में जो लंबी डेट लगी हुई थी अब उनका निस्तारण हो चुका है, क्योंकि आदेश को सुरक्षित कर लिया गया है। और वहीं लखनऊ बेंच में इसकी लंबी डेट लगी है और जिसका आदेश आप सबका आना है, जिसमें आपके तीन से चार अंक बढ़ने की पूरी पूरी संभावना है। दोस्तों, वह कौन सी सूची है जो जस्टिस सुनीता अग्रवाल जी के द्वारा दोषपूर्ण करार सिद्ध किया गया, आप सबको दिखाते हैं। आप सभी देख पा रहे हैं कि प्रधानाचार्य भर्ती की चयन सूची दोषपूर्ण, हाई कोर्ट ने नए सिरे से जीआईसी प्रधानाचार्यों की चयन सूची बनाने का दिया निर्देश। कि मामला क्या है कि राज्य के इंटर कॉलेजों में प्रधानाचार्यों की नियुक्ति के लिए लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा चयन सूची को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दोषपूर्ण करार दे दिया गया है। कोर्ट ने आयोग को नए सिरे से नियमानुसार सूची तैयार करने का निर्देश दिया है और कोर्ट ने कहा है कि चयन सूची में उन्हीं अभ्यर्थियों को शामिल किया जाए जो पद की योग्यता रखते हैं और जो साक्षात्कार के समय संयुक्त निदेशक के प्रति हस्ताक्षरित तीन वर्ष का अध्यापन अनुभव प्रमाण पत्र पेश किया है। आयोग ने ऐसे तैंतीस लोगों को प्रारंभिक रूप से चयन सूची में शामिल कर लिया था जिन्हें संयुक्त निदेशक के प्रति हस्ताक्षरित अनुभव प्रमाण पत्र दाखिल नहीं किया था। ऐसे में लोगों अभ्यर्थियों को चयन सूची से बाहर करने के लिए करने के लिए न्यायमूर्ति न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल ने अशोक कुमार व अन्य छह की याचिका पर यह आदेश दे दिया है।
कि आयोग ने 2018 में संयुक्त भर्ती विज्ञापन निकाला, जिसमें आवेदन में के समय पद की योग्यता रखने वाले तीन वर्ष का अनुभव प्रमाण पत्र संयुक्त निदेशक माध्यमिक के प्रति हस्ताक्षर कराकर जमा करना था। और लिखित परीक्षा में प्रधान प्रधान पद के लिए दो सौ अड़तालीस अभ्यर्थी सफल घोषित किए और साक्षात्कार के लिए बुलाया गया और सभी को संयुक्त रूप से हस्ताक्षर अनुमान पत्र लाने के लिए कहा गया कि यह कोर्ट का आदेश किया है कि क्योंकि कुछ लोग ऑनलाइन फॉर्म भरते समय अनुभव प्रमाण पत्र नहीं भेजे जा सके थे। कोर्ट ने इंटरव्यू के समय में प्रमाण पत्र देने की छूट दी और 11 सितंबर 2020 को, सॉरी, सितंबर 2020 को परिणाम घोषित किया गया, जिसमें 33 ऐसे लोगों का नाम शामिल था जिन्होंने इंटरव्यू के समय अनुभव प्रमाण पत्र नहीं दिया था, जिससे चुनौती दी गई और उन्हें चयन सूची हटाने की मांग की गई है। आर के ओझा कहना है कहना है कि अनुभव प्रमाण पत्र हस्ताक्षरित न होने पाने के कारण कई लोग इंटरव्यू नहीं दे सके। ऐसे में लोगों को चयन, चयनित कर मौका देने का भेदभावपूर्ण है। आयोग अपनी ही अधिसूचना का उल्लंघन कर रहा है, जिसकी अनुमति नहीं दी जा सकती। तो दोस्तों, आप सबको पता चले जिसका आदेश वो भी हम आपको सिखाते, दिखाते हैं। वहीं बात करते हैं चयन बोर्ड के सचिव को नोटिस पर जवाब तलब कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के अध्यापक 2011 में चयनित अभ्यर्थियों को ज्वाइन न कराने का मामला सचिव ने माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। यह न्यायमूर्ति ललित सलिल कुमार राय के चंद्रभान की याचिका पर दिया गया। और याचिका कहना था कि 2011 की अध्यापक भर्ती में विज्ञापन में संशोधन सात सात जनवरी 2012 को संशोधित किया गया। मेरिट लिस्ट जारी हुई जिसमें याची को दो सौ अट्ठाईस पॉइंट सत्तावन अंक मिले और 2018 में याची को ज्वाइन करने का आदेश जारी किया गया, लेकिन कॉलेज ने ज्वाइन नहीं कराने कराया तो कॉलेज सचिव याची ने सचिव को एक मार्च को एक मार्च 2020 को प्रत्यारोपण दिया, लेकिन कोई भी कार्य कार्यवाही नहीं हो चुकी है। दोस्तों, आप सबको दिखा सकते हैं, आप यह आदेश है अजय कुमार आदर्श की याचिका पर, जो कि कोर्ट नंबर 36 में आप देख सकते हैं कि ऑनरेबल जस्टिस सुनीता अग्रवाल जी की बेंच का यह आदेश है, जिसमें सरकार की जो जारी लिस्ट, जो प्रधान चयन की जो लिस्ट है, उसको ही दोषपूर्ण करार दे दिया गया है। दोस्तों, अब देखना होगा कि क्या उम्मीद कर सकते हैं। वहीं आप सबको बता चलें कि जो आपका उत्तर कुंजी मामला है वह शीघ्र ही आप सबका आने वाला है, क्योंकि अगर यह आदेश मतलब किसी बेंच को भेजा जाता या कि किसी न्याय कमेटी को भेज भेजा जाता तो अब तक इसका आदेश इस तरह का आ चुका होता। दोस्तों, मैं आप सबको बता चलूँ कि जो साथी दो या तीन नंबर से परेशान है, प्लीज़ वो परेशान ना हो। फिर मैं लास्ट टाइम बोल रहा हूँ कि वो उनका सिलेक्शन इस भर्ती में अवश्य ही होगा, क्योंकि वे अभ्यर्थी बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे हैं। अगर उनको एक या दो नंबर मिल जाते हैं और उनका एकेडमिक गुना गुना भी अच्छा है तो वे इस भर्ती प्रक्रिया अवश्य सफल होंगे। दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहें और जो भाई बहन चैनल के साथ नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने लेकर आते हैं। और वहीं दोस्तों एक और इन्फॉर्मेशन आप सभी को देनी थी कि इस चैनल के माध्यम से आपको टीजीटी पीजीटी इंग्लिश की कोचिंग कराई जाएगी, जिसमें आपको फ्री में नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे और वहीं साथ में आपको सुपर टेट की भी इस पर वीडियो तैयार की जा रही है। सिलेबस इकट्ठा करके आपका मैटर है वो इकट्ठा किया जा रहा है, तो शीघ्र ही आपको सुपर टेट की भी आप सभी को इस पर वीडियो देखने के लिए मिलेंगी। और दोस्तों वहीं आप सबको बता चलें कि एक मार्च से इस चैनल के माध्यम से आपको जो जूनियर की शिक्षक भर्ती आई है, जिसमें टीजीटी जिसमें इंग्लिश, सामाजिक और हिंदी और अन्य सभी विषयों की वीडियो भी वीडियो भी अदर टीचर्स के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगी, जो मतलब अपने सब्जेक्ट में परफेक्ट है, मतलब अपने पीजी किए हुए हैं और उनको अच्छा एक्सपीरियंस है, तो उनके लिए भी इस चैनल के माध्यम से आपकी जूनियर शिक्षक भर्ती की भी वीडियो इसमें प्रोवाइड किया जाएंगे। तो प्लीज़ चैनल के साथ जुड़े रहें और जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने जो नए दोस्त हैं उनको वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से सभी में निःशुल्क नोट्स भी प्रोवाइड कराएंगे, किसी से कोई चार्ज इसमें नहीं लिया जाएगा, क्योंकि जो भी वीडियो होंगी उस नोट्स के द्वारा आप सभी तक पहुंच जाएंगी। और जिसको भी हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी जैसे भी या पीडीएफ के रूप पीडीएफ के रूप में जैसे वीडियो चाहिए वो हमारे WhatsApp number nine zero one two five seven five three seven five पर संपर्क करके आप पीडीएफ के माध्यम से नोट्स भी ले सकते हैं, क्योंकि इस पर कार्य तेज़ी चालू किया जा चुका है, क्योंकि आप सभी टॉपिक वाइज जो भी सिलेबस है आपका उसके अकॉर्डिंग ही मैटर इकट्ठा किया जा रहा है और नोट्स भी तैयार किए जा रहे हैं, जिसकी वीडियो आपको एक मार्च से आपको चैनल के माध्यम से मिलनी आरंभ हो जाएंगी और साथ में सभी को फ्री में नोट्स भी प्रोवाइड किया जाएंगे। तो प्लीज़ चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you दोस्त, धन्यवाद आप सभी का। भूपेंद्र सिंह।